गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं डॉक्टर Danny Saxena आज गुरु पूर्णिमा के शुभ अवसर पर पूर्णिमा और समस्त पूर्णिमाओं से संबंधित जानकारी लेकर आया हूँ। जैसा कि हम जानते हैं कि गुरु पूर्णिमा का पर्व हिंदू पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास की पूर्णिमा में मनाया जाता है। इस गुरु पूर्णिमा के अतिरिक्त 11 और पूर्णिमाएँ पड़ती हैं, तो समस्त 12 पूर्णिमाओं को कौन-कौन से पर्व होते हैं, कौन-कौन से व्रत होते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले चैत्र मास की पूर्णिमा आती है। चैत्र मास की पूर्णिमा में श्री हनुमान जयंती का आयोजन किया जाता है। इसके बाद वैशाख मास की पूर्णिमा आती है। इस दिन श्री बुद्ध जयंती का आयोजन किया जाता है। यहाँ मैं ये भी बताना चाहूँगा, बुद्ध पूर्णिमा के दिन तीन त्यौहार एक साथ होते हैं, क्योंकि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति भी इसी दिन हुई थी और उनका निर्वाण भी इसी दिन हुआ था। इस रूप में बुद्ध पूर्णिमा का आयोजन किया जाता है। ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा को वट सावित्री जयंती का आयोजन किया जाता है और वट सावित्री व्रत भी इस दिन रखा जाता है। आषाढ़ मास की पूर्णिमा, जी हाँ, यही वो पूर्णिमा है जिसको गुरु पूर्णिमा के नाम से हम आयोजित करते हैं। ऐसा माना जाता है कि चौमासा में वर्षा ऋतु आरंभ हो जाती है, तो जितने भी ऋषि मुनि हुआ करते थे, गुरु हुआ करते थे, वो एक ही स्थान पर रहकर अपने शिष्यों को ज्ञान कराया करते थे, ज्ञान की प्राप्ति कराया करते थे। इस चौमासा में एक ही जगह रुककर वो समस्त कार्यों को संपादित करते थे। तब से लेकर आज तक आषाढ़ मास की पूर्णिमा के ही दिन गुरु पूर्णिमा का आयोजन किया जाता है। इस दिन जितने भी शिष्य हैं वो सभी शिष्य अपने नित्य क्रम करने के बाद अपने गुरुओं का ध्यान करके और उन गुरुओं को अपना तन मन धन समर्पित करके अपना समस्त ज्ञान उनकी ओर लगा दिया करते थे और गुरु भी सारा ज्ञान उनके ऊपर उड़ेल देता था। आज भी हम गुरु पूर्णिमा को अपने गुरु को स्मरण करके आयोजित करते हैं। आषाढ़ मास की पूर्णिमा के ही दिन श्री कृष्ण द्वैपायन जयंती का भी आयोजन किया जाता है। श्री कृष्ण द्वैपायन जयंती, जैसा कि हम जानते हैं, श्री कृष्ण द्वैपायन जिन्होंने न सिर्फ महाभारत की रचना करी बल्कि इससे पहले वेदों का भी व्यास किया। वेदों को चार अलग-अलग उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पर चार भागों में बांट दिया, जैसे सबसे पहले ऋग्वेद, फिर यजुर्वेद, फिर उसके बाद सामवेद और लास्ट में आता है अथर्ववेद। इसीलिए श्री कृष्ण द्वैपायन को वेद व्यास भी कहा गया। आषाढ़ मास की पूर्णिमा को वेद व्यास जी की भी जयंती होती है और इसके साथ साथ आषाढ़ मास की ही पूर्णिमा में संत कबीर दास जी की भी जयंती होती है। इस दिन एक और त्यौहार होता है और वो होता है श्री घासीदास जयंती के रूप में भी इस दिन को मनाया जाता है। आषाढ़ मास के बाद आता है श्रावण मास। श्रावण मास को रक्षाबंधन का त्यौहार हर्षोल्लास के साथ संपूर्ण भारत में मनाया जाता है। भाद्रपद मास की पूर्णिमा को उमा माहेश्वर व्रत मनाया जाता है, जबकि आश्विन मास की पूर्णिमा को शरद पूर्णिमा होती है। इस दिन ऐसी मान्यता है कि खीर बनाकर अगर चंद्रमा के प्रकाश में रखी जाए तो चंद्रमा के प्रकाश के साथ अमृत की वर्षा उस खीर में हो जाती है और अगले दिन प्रातः उस खीर को खाने से व्यक्ति ज्ञानवान हो जाते हैं। और आज भी खीर बनाकर उससे संबंधित सभी कार्यों का संपादन ऐसा ही होता है। इसके बाद कार्तिक मास की पूर्णिमा, जो कि पुष्कर मेला के नाम से जानी जाती है। पुष्कर मेला जैसा कि हमें पता है जय राजस्थान के अजमेर में आयोजित होता है। कार्तिक मास में ही गुरु नानक जी की जयंती का भी आयोजन किया जाता है और उसके बाद मार्गशीर्ष मास की पूर्णिमा को श्री दत्तात्रेय जयंती का आयोजन किया जाता है। मार्गशीर्ष के बाद पौष मास की पूर्णिमा आती है, जिसमें माँ शाकुंभरी देवी की जयंती का आयोजन किया जाता है। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर ज़िले में माँ शाकुंभरी देवी का शिवालिक की पहाड़ियों में बहुत भव्य मंदिर है। वहाँ पर इनकी जयंती का आयोजन बड़े हर्षोल्लास के साथ किया जाता है। पौष मास की पूर्णिमा को ही माँ श्री ललिता जयंती का भी आयोजन किया जाता है और संत रविदास जयंती भी इसी दिन मनाई जाती है।
माघ मास की पूर्णिमा को अंतिम जो आयोजन है, वो श्री भैरव जयंती के नाम से भी किया जाता है। माघ मास के बाद अंतिम मास आता है और वो है फागुन मास। फागुन मास को सभी को पता है होली का आयोजन पूरे भारतवर्ष में बड़े हर्षोल्लास के साथ किया जाता है। आशा है गुरु पूर्णिमा के इस अवसर पर समस्त पूर्णिमाओं का ये ज्ञान आपके जीवन में निश्चय रूप से ही कभी ना कभी काम आएगा। जय हिंद।